हेलो बेटा, नमस्कार, मैं हूं अतर सिंह और ये है TNI मंच। तो प्यारे बच्चों, आज आपके लिए एक सूचना, और सूचना ये है, जिन बच्चों ने अभी रिसेंटली CTET के एग्ज़ाम दिए हैं जो 28 दिसंबर 2022 से शुरू हुए थे और 7 फरवरी 2023 तक चले थे, तो सीबीएसई ने ये एग्ज़ाम आपका कंडक्ट कंडक्ट किया था और इस एग्ज़ाम की बेटे सीबीएसई ने आंसर की अपलोड कर दी है। वो अपलोड, वो जो आंसर की अपलोड की है वहाँ से आप अपने आंसर चेक कर सकते हैं कि आपका स्कोर कितना जा रहा है। तो बेटे आज ये आंसर की अपलोड की है जी। और अगर आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन आपको लगता है कि जी हम ठीक करके आए हैं और CTET वालों ने इसको गलत माना है, तो आप उसको चैलेंज कर सकते हैं। ये क्या होगा, कैसे प्रोसेस ये की आपको कैसे चेक करनी है, वो सभी बेटा मैं बताऊंगा इस वीडियो में, तो जुड़े रहिएगा प्यारे बच्चों। देखिए पहले तो ये नोटिफिकेशन देखें कि भाई देखिए अभी खुल जाएगा। आपको क्या करना है, सीधा गूगल पे जाके बेटे ctet dot nic dot in, फिर से सुने, CTET dot nic dot in पे जाके आपको ये की जी आपको ये की फिर सर्च करनी बेटे। उसके बाद आएगा सीधा ही सबसे ऊपर ही मिलेगा पब्लिक नोटिस आंसर की चैलेंज CTET 2000 दिसंबर 2022। तो बेटे पहले हमें क्या करना है, CTET dot nic dot in पर जाके, और जी ये खुल गया बेटा आपके सामने प्यारे बच्चों, फिर खुल के आ जाएगा ये जो जन सूचना ये CTET की तरफ से बेटा। एक बार थोड़ा इसको कर लेते हैं बड़ा, देखिए क्या कह रहा है भैया, एक बार थोड़ा इसको बड़ा कर लेते हैं बेटे। हाँ जी, थोड़ा साइड आ जाए भाई, थोड़ा थोड़ा, हाँ जी हाँ हाँ। तो देखते हैं बेटे एक बार क्या कह रहा है ये जी। अभी जो CTET बेटा आपने रिसेंटली दिया है, ये सोलहवां CTET था, सोलहवीं केंद्रीय अध्यापक पात्र परीक्षा, जो कि ऑनलाइन मोड में दिनांक 28 दिसंबर 2022 से 7 फरवरी 2023 तक विभिन्न तिथियों में आयोजित की गई थी, में सम्मिलित अभ्यर्थी अर्थात जिस भी कैंडिडेट ने दिया है को सूचित किया जाता है कि उत्तर कुंजियां वेबसाइट, आपकी जो उत्तर कुंजी है अर्थात जो आंसर की है वो वेबसाइट है CTET dot nic dot in पर अपलोड कर दी गई है। तो बेटे ये है वो आपकी वेबसाइट जहां पर जाके आपको ये चेक करना है, अर्थात CTET dot nic dot in पर ये की अपलोड कर दी गई है। अभ्यर्थी द्वारा परीक्षा के दौरान उत्तर अंकित किया गया, जो उत्तर अंकित किए थे आपने बेटे, अर्थात आपकी जो वो आंसर शीट थी ऑनलाइन किया गया प्रश्न पत्र वेबसाइट पर उनके लॉगिन में उपलब्ध होगा। जो आपने अपलोड किया था वो आपको लॉगिन में उपलब्ध होगा अगर आप ये साइट जाके खोलते हैं तो।
जो अभ्यर्थी उत्तर कुंजी से संतुष्ट नहीं है, अब बात आती है अगर आप जो की टैली कर रहे हैं उसकी से आप संतुष्ट नहीं हैं अर्थात सेटिस्फाई नहीं है, तो वे निम्नलिखित प्रक्रिया द्वारा अपनी चुनौती प्रस्तुत कर सकते हैं। जी ये ऑप्शन दिया है, अगर आप सीबीएसई द्वारा दी गई आंसर की से सेटिस्फाई नहीं है तो प्यारे बच्चों आप उसको चैलेंज कर सकते हैं। तो चैलेंज करने में आपको क्या करना होगा, देखते हैं बेटे क्या करना पड़ेगा, आगे पढ़ते हैं इसको। यदि अभ्यर्थी किसी उत्तर कुंजी से संतुष्ट नहीं है तो उन्हें सबमिट की चैलेंज लिंक पर क्लिक करना होगा। इसी में आगे मिलेगा आपको, अगर आप बेटे संतुष्ट नहीं है, सेटिस्फाई नहीं है उसकी से, तो सबमिट की चैलेंज लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करना पड़ेगा आपको। जिस प्रश्न को चुनौती देना चाहते हैं उसे ड्रॉप डाउन से चुने तथा सेलेक्ट और चैलेंज करें। जिस भी क्वेश्चन के आंसर को आप चैलेंज करना चाहते हैं उसे ड्रॉप डाउन से चुने भाई जी, वहां पर मिलेगा आपको ड्रॉप डाउन, वहां से चुने, सेलेक्ट करें और फिर चैलेंज वाले लिंक पर क्लिक कर दें। सपोज करो आप क्वेश्चन नंबर 107 को चैलेंज करना चाहते हैं तो बेटा ड्रॉप डाउन से उसको चुने, सेलेक्ट करें क्वेश्चन नंबर 7 और फिर जो चैलेंज जो लिंक है उस पर क्लिक करें। जो उत्तर विकल्प आप सही समझते हैं इसके ऑप्शन में सपोज करो उन्होंने सी उत्तर दे रखा है और आप डी को ठीक समझते हैं, तो जिसको आप सही समझते हैं जिस ऑप्शन को या विकल्प को उसे चुने। यदि अब यदि अभ्यर्थी एक से अधिक उत्तर विकल्प को सही समझते हैं, कई बार ऐसा होता है कि जी मुझे दोनों ठीक लगते हैं, तो ऐसे सभी इच्छित उत्तर जो विकल्प हैं उनको चुने। अगर आपको लगता है कि इसके दो ठीक है तो दो भी चुन सकते हैं आप। यदि अभ्यर्थी ने गलत उत्तर विकल्प चुन लिया तो click to update your answer पर क्लिक करें। अगर गलती से आपने गलत उत्तर चुन लिया तो आप क्लिक करके दोबारा उसको अपडेट कर सकते हैं, ये ऑप्शन भी दे रखा है। यदि अभ्यर्थी और अधिक उत्तर कुंजी को चुनौती देना चाहते हैं तो इसी प्रक्रिया का अनुसरण करें। अगर आपको लगता है एक से अधिक अर्थात दो, तीन, चार या पांच प्रश्न ऐसे हैं जिनके उत्तर आपको गलत लगते हैं तो आप प्रत्येक को चैलेंज कर सकते हैं। इसी प्रक्रिया के तहत बेटा वही सबमिट की चैलेंज में जाके अपना जो क्वेश्चन है उसको सेलेक्ट करके और चैलेंज की को जी क्लिक करना है। अब देखिएगा बेटे आगे अगला पॉइंट, पॉइंट नंबर टू क्या कह रहा है, ये जो प्रोसेस है आपका इसकी अब समयावधि बताएगा बेटा। उत्तर कुंजियों की चुनौती केवल ऑनलाइन उपलब्ध लिंक के माध्यम से। पहली बात तो ये जो आप चैलेंज करेंगे की को, ये बेटे ओनली और ऑनलाइन, ऑनलाइन लिंक से ही चैलेंज होगा, ऑफलाइन कोई सुविधा नहीं है। और उसका दिनांक है चौदह दो दो हजार तेईस, अर्थात आज से, आज जो आप वैलेंटाइन डे सेलिब्रेट कर रहे हैं आज के दिन से याद रखना भाई जी, आज से और सत्रह दो दो हजार तेईस तक, अर्थात सत्रह तारीख को 2023 तक, फरवरी 17 फरवरी, और वो भी बेटा नून ट्वेल्व अर्थात 12 बजे तक, उसके बाद एक्सेप्ट नहीं होगा, ही स्वीकार की जाएगी किसी अन्य माध्यम। इसके अलावा अगर कोई आप अन्य माध्यम जो उन्होंने लिंक दे रखा है बेटे सीबीएसई की वेबसाइट पर, उसी में क्लिक करना है। अगर आप इसके अलावा किसी अन्य माध्यम से मेल करते हैं, डाक करते हैं, व्यक्तिगत माध्यम से प्रस्तुत चुनौतियां स्वीकार नहीं की जाएंगी, ना मेल एक्सेप्ट होगी, ना कोई चिट्ठी पत्र एक्सेप्ट होगा, ना आप पर्सनली वहां जाएंगे सीबीएसई तो भी बेटा नहीं की जाएगी एक्सेप्ट। चुनौती प्रस्तुत करने के लिए प्रति प्रश्न, जी ये है बेटे, अगर आप किसी भी प्रश्न की चुनौती देना चाहते हैं, चैलेंज देना चाहते हैं, तो एक क्वेश्चन के लिए आपको हजार रुपये फीस पे करनी पड़ेगी भाई, हजार रुपये क्वेश्चन के। तो बेटे फी काफी ज्यादा है, क्योंकि लॉकडाउन और कोरोना के बाद देश की आर्थिक जो स्थिति है वो थोड़ी सोचने की जी। तो इसी तरह से बेटे 17 तारीख तक आप एक क्वेश्चन के लिए हजार रुपये फीस पे करके चैलेंज कर सकते हैं 12 बजे तक। शुल्क की वापसी यदि कोई क्रेडिट डेबिट कार्ड खाते में स्थानांतरित की जाएगी, अतः अभ्यर्थी को अपने क्रेडिट डेबिट कार्ड से भुगतान करने की सलाह दी जाती है। अगर आपका प्रश्न पत्र ठीक पाता है तो बेटे आपकी शुल्क की वापसी होगी, और इसीलिए कहते हैं आप डेबिट कार्ड से या क्रेडिट कार्ड से ही पेमेंट करें भाई। आगे बढ़ते हैं। जिन चुनौतियों के सापेक्ष, जिन चुनौतियों के सापेक्ष शुल्क प्राप्त हो, होगा, केवल वही चुनौतियां संबंधित विषय विशेषज्ञों द्वारा जांची जाएंगी। अर्थात जिन भी चुनौतियां दी जाएंगी, सपोज करो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी में चुनौती है, हिंदी में है, ईवीएस में है, मैथ में है, एसएस में है या फिर साइंस में है, तो उस वो जो सीबीएसई के जो स्पेशलिस्ट हैं अपने सब्जेक्ट के, वो उस चुनौती को एक्सेप्ट करके फिर बताएंगे कि आपका उत्तर ठीक है या नहीं है। अर्थात विषय, विषय विशेषज्ञों द्वारा त्रुटि पाई जाती है तो नीतिगत निर्णय वेबसाइट पर प्रदर्शित कर दिया जाएगा और शुल्क की वापसी की जाएगी। अगर आपका उत्तर ठीक मिलता है, उस टीम को लगता है, तो बेटे वो आपका आंसर ठीक हो जाएगा, अंक मिल जाएगा और आपकी पैसे रिटर्न हो जाएंगे। ये अच्छी बात है। चुनौतियों पर विषय विशेषज्ञों का निर्णय अंतिम होगा, आगे कोई पत्राचार स्वीकार नहीं किया जाएगा। जो उनकी टीम है, स्पेशल सब्जेक्ट के जो स्पेशलाइज स्पेशलिस्ट हैं, वहीं उसको बेटे ठीक करार देंगे। प्यारे बच्चों, ये थी CTET के आंसर की से संबंधित सूचना। अब अगर आप किसी भी सब्जेक्ट के किसी भी प्रश्न पर असमंजस में हैं, आपको की गलत लगती है, तो आप हमारी टीम से सुझाव ले सकते हैं। हम आपको बेटा पूरी तरह से सजेस्ट करके अच्छे से बताएंगे, इसका ए ठीक है, बी ठीक है, तो बेटा हम आपके साथ हैं। जय हिंद, जय भारत जी, नमस्कार।